आपको सबको नमस्कार एक अच्छी खबर देनी है किनर समाज वो समाज है जिसको आज तक सभी लोगों ने उनको उपेक्षा की उनके लिए कोई काम नहीं किया किसी सरकार ने पूरे देश में उठा के देख लिए पिछले 75 साल के इतिहास में किसी सरकार ने किसी पार्टी की सरकार ने किनर समाज के लिए कोई काम ने किया उनको उपेक्षा की द्रिश्टे से देखा गया आज मुझे बतावेते हैं बड़ी खुशी हो रही है कि दिल्ली सरकार ने किनर समाज के लिए ट्रांसजेंडर के लिए एक बहुत बड़ा निरने लिया है हमने निरने लिया ह कि किनर समाज के लोगों को दिल्ली की बसों के अंदर फ्री सफर का इंतिजाम किया जाएगा जैसे हम महिलाओं को फ्री सफर देते हैं महिलाओं को से कोई पैसा ने ली जाता हूं को फ्री टिकेट मिलती है ऐसे किनर समाज के सभी लोगों को दिल्ली की बसों के अंदर फ्री ट्रैवल की सुविधा दी जाएगी दिली सरकार ने यह निरने ले लिया है अब इसको एक कैबिनेट में लाया जाएगा अगले कुछ तिनों के अंदर और एक बार केबिनेट का फैसला जब नोटिफाइए हो जाएगा तो यह सुविधा जल्द से जल्द चालू हो जाएगी कोशिश करेंगा कि लिए कुछ हफतों के अंदर ही इसको लागू करवा दें October 2019 में महिलाओं के लिए हमने free सफर का ऐलान किया था और ये महिलाओं में बेहद popular हुआ लगबग 14 लाख महिलाएं डेली दिली की बसों में travel करती है free travel करती है और मेरी कई महिलाओं से बात हुई है किस तरह से इसने उनको अलग-अलग किसम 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 कि मैं कोई students हैं कोई housewives हैं कोई समान लेके जाती हैं काम करती हैं salary हैं कोई अपना ready लगाती है कोई अपना कहीं सबजी की दुकान लगाती है किसम किसम की महिलाएं हैं जिनको अलग-अलग तरीके से इसका benefit हुआ है जो free हमने वो की और अभी तक 2 October 2019 से लेके आज तक 147 करोड टिक्टें free टिक्टे महिलाओं को दी जा चुकी है अब इसमें किनर समाज के लोगों को भी जोड दिया गया है वो भी दिली की बसो के अंदर free travel कर पाएंगी मैं उमीद करता हूं कि इससे उनको बहुत फाइदा मिलेगा और इससे उनकी जिन्दगी बहतर बनेगी